नमस्कार हम फिर हाजिर हैं अपना कारेक्रम मागदर्शन लेकर युवाओं को मागदर्शन देने के लिए हमारे बीच में मुझूद हैं कर्मविर विद्यापीट के प्रचार श्री संदीब भटसर संदीब भटसर ने पिछले सब्ता हमसे कहा था कि अगले सब्ता वे परियाटन को लेकर बात करेंगे हमने भी इससे संबंदित सवाल मगाये थे हम उन सवालों के जवाब सर से पूछे इससे पहले हम सर से जाएंगे कि सर परियाटन में क्या संबावना है इसके वारे में पूजगार की अनीक अन्ेक सम्भावना हैं। और जब हम भारत के बारे में भारत के परेटन के बारे में बात करते हैंथ तो भारत अपनी आपने एक महादेश हैं यहां अलग अलग Called तो हमारे पास दुनिया में बहुत प्राचीन तम जगें भी हैं प्राचीन धरो परेटन की बहुत आसीम संभावना है और एक इंडियन ब्रैंड एक्विटी फाउंडेशन आई बीएफ की रिपोर्ट है उसने 2019 में एक सर्वे किया था उसकी रिसर्च की रिपोर्ट है कि दुनिया के कुल परेटन के मामले में भारत दसवे स्थान पर है तो इसलिहार से अगर हम देखते हैं तो हमारे यहां परेटन की बहुत संभावना है और बहुत सारे रोजगार इस सेक्टर में हो सकते हैं आपको मैं यह भी बता दूँ कि देश में प्रतिवर्ष लगबग एक करोड से अधिक या डेड़ करोड से अधिक यही रिपोर्ट पताती है कि डेड़ करोड से भी अधिक विदेशी परेटक आते हैं और उसके साथ-साथ घरिलू परेटक भी बड़ी संग्या में अलग-अलग जगों पर परेटन के लिए जाते हैं तो लोजगारा की संभावन olanाद अधिक निए ब्रडवी करने अलग-अलग जए अलग-अलग चेतर हमारे देश में हैं वहां पर लोगilo को समझते हैं और नेचर से अपने अपको कनेक्ट करने का एक है के तरीऔर अ को Praisip जी यह है कि हमारे देश में जो GDP हमारी है उस GDP का लगबग 8 प्रतित हिस्सा अभी परेटन से आता है और जी बिल्कुल परेटन से आता है और कई शोध रिपोर्ट ही कहती है कि साल 2028 तक परेटन के छेतर में हिंदुस्तान में लगबग 5 करोड से अधिक नौकरिया होंगी तो इस लिहास से अग लोग हर साल साल अना भारत में आने वाले परेटकों की संख्या और घरिलू परेटकों का भी बाहर जाने का जो बाजार है वो लगातर बढ़ता हुआ एक सेक्टर है इस लिहास से स्कूप इसमें बहुत ज्यादा है इस सेक्टर में आने के लिए हमारे युवाउं को क्या करना होगा? किस तरह के course होंगे? किस तरह के degree course होंगे? या diploma course करने चाहिए जिसे उन्हें इसमें फायदा मिले होता है? आसीब जवाना होता था कि, देखें, हम किसी शहर में जाते थे, किसे काम से आप ढूमने गए, किसी दूसरे office के काम से गए, तो हम को hotel चाहिये होता था है, तो हम hotel को बुक कराने के लिए देखते थे railway station है, bus station जहां afy आप जाते थे, वहां तलास करते थे कि भuição हमें hotel मिla जाए, आज की तारीक में यह है कि आप आप खंडवा से कहीं जा रहे हैं मालीजे इंदोर जाना आपको दो या तीम दिन के लिए जाना आपके पास हैं मतलब ट्रेवल एंड टूरिज्म से रिलेटेड आपके पास में वेबसाइट से आप में से बहुत से लोगों ने मेक माई ट्रीप का नाम सुना होगा यातरा.com तो इस तरीके के नए options बहुत आ गए हैं तो उसमें क्या हुआ है कि अलग-अलग skills वाले लोगों की जरूद भी परेटन में लगी है और जो आप कह रहे हैं कि योग्यता क्या चाहिए तो देखिए परेटन से संबंदित जो भी courses होते हैं यह आपके दस्वीं के बाद से श in tourism and travel management का पूर्स, airline ticketing का पूर्स आपके पास guidance का कूर्स क्यों की प्रवाल डेस्पिनेशन में क्या होता है रहे हैं इवन आपको आप हम मतलब देश की बात ना करें देश से बाहर भी अगर आप travel and tourism industry में काम करना चाहते हैं तो foreign languages के course हैं जो certificate label से लेकर डगर डिगर दिगर लेबिल उसके बाद डिप्लोमा लेबिल उसके बाद डिग्री लेबिल ये तीन तरह के जो है आपके पास में नॉर्मली ऑप्शन्स हैं जिनको करने के बाद में आप अपना करियर थोड़ा सा ट्रेवल इंट टुरिज्म में शुरू कर सकते हैं और एक अच्छी बात है आश ट्रेवल इंट टुरिज्म में जाते हैं तो ये भी थोड़ा सा आपको इसका एक एडवांटिस मिलता है सर देज भर में टुरिज्म को लेकर काफी कुछ इस्टिट्यूट से जो ये काम कर रहा है इसमें इसकिल्स ही क्या ज़रुवत पड़ती है किस तरह के इसमें शुरू किये हैं उसमें हमारे हर राजे में लगबा लगबा हर राजे के राजे विश्व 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 विश साथ अगर जो विद्यार्थी या जो students या जो युवा साथ ही हमारे हैं और जो कहीं काम कर रहे हैं किसी कारणवस वो इस तरह का डिपलोमा या डिगरी नहीं कर पा हैं और अभी चाहते हैं कि अपना career हम switch करके travel tourism के sector में अपना career बनाए हैं उनके लिए open universities के distance learning program बहुत ही मददगार हो सकते हैं या जो लोग पहले से ही travel and tourism industry में काम कर रहे हैं वो अपनी skills को enhance करना चाहते हैं डिगरी को बढ़ाना चाहते हैं और अच्छी रूजगार इस सेक्टर में चाहते हैं तो distance and open learning से अगर डिप्लोमा या डिगरी कर लेते हैं इसमें BBA के courses होते हैं BBA travel and tourism का, BBA travel and tourism का course होता है, hotel management के courses भी कहीं न कहीं से related हैं इस सेक्टर में तो आप चाहे डिगरी करें चाहे डिप्लोमा करें आपके आसपास के institutes को एक बार तलास लें कि कौन से university से कौन सा course करवाया जा रहा है और distance से अगर आप करना चाहते हैं तो हर state में लगबग करने के लिए क्या क्या skills होनी चाहिए यूँ आउंके बास आसिप जी चुकि travel and tourism industry में जो लोग काम करते हैं उन लोगों के पास हमेशा हमेशा नए लोग आते हैं नई भाशा वाले नई संस्कृति वाले नए भागोलिक चेत्रों से परेटन चुकि बाहर से याई वे लोग अगर आपके घरेलू परेटक भी हैं तो अलग राज्यों से हो सकते हैं अलग शहर से हो सकते हैं तो उनको जानने और समझने की रूची एक ब्यक्ति के बीतर होनी चाहिए सबसे पहली बात तो परेटन में उस ब्यक्ति को करियर बनाना चाहिए जिसको हमेशा नई चीजे देखने का शोक हो नई चीजों में उसकी रूचियां हो नई संस्कृतियों को समझना चाहता हो नई भाषाओं को जानना चाहता हो तो इन स्किल्स को एनहेंस करना चाहिए एक ब्यक्ति के बीतर यह हमेशा ट्रेवल इंट टूरिज्म जो काम करता इस सेक्टर में उसके बी नई बासाओं को समझने का सीखने का नई चीजों को सीखने का सौक अगर आपका है नई चीजें देखने का नई जगें घूमने का सौक अगर आपके बीतर है नए खानपान खाने का आपके बीतर शौक है यह लोगों से मिलने का आप जो है जज़बा रखते हैं आपको बहुत बड़िया धन्यवाद सर आपने जो सारी जान करी दिये, हमुमन यह माना गया है कि प्रोफेशनल कोर्स महंगे होते हैं, तो आप इस तरह कुछ मार्क दिशन देगे कि बच्चों को कुछ इसमें थोड़ा जी राहत मिल सेके, नहीं आपने ठीक, आसिप जी, कई बार क मारे कोर्स को लेकर के उसकी फीस को लेकर बहुत भानतिया होती हैं, लोगे सोचते हैं कि प्रोफेशनल कोor jamis घ्रीजय को कॉर्स है और इसलिए हमारे यूवासाती कई बार बटर प्रोफेशनल कोर्स को अपने करियर के लिए नहीं चुलती है लेकिन ऐसा बल्कुल नहीं उसके साथ ही साथ, तमाम राज्य विश्व विद्यालों में सरकारें स्कॉलर्शिप भी देती हैं, अलग-अलग तरिके छात्रुवतियां विद्यार्चियों के लिए होती हैं, तो युवासातियों आप बिल्कुल यह ना सोचें कि हम साथ ट्रेवलन टुरिज्म का कॉर्स क ला सकते हैं, और एक अच्छा करियर उसमें बना सकते हैं, आसिप जी यह तो हुई सर के बाद, सर ने बताया है, टूर एंट टुरिज्म हम किस तरह अपना भविश्य बना सकते हैं, कुछ सवाल भी हैं सर, जो हमारे पाठगों ने हमसे दर्शकों ने पूछा है हमसे, आरत स्ट्रीम आपको नहीं चाहिए, अगर आपने आच्स का कोई कोर्स किया है, आपके बारवी में आपके आठ्स के सब्ज़क्त रहे हैं, तो भी आप जा सकते हैं, आपके साइंस के हैं, आपके commerce के background है, तो भी आप इसमें, अपना करियर होटल मैनläजमेंट में और travel and tourism industry के को सकते हैं किसी भी कोर्स में आप अगर बैचलर में ले रहे हैं डिप्लोमा में ले रहे हैं तो कोई खास बात देता नहीं है कि आपका पर्टिकुलर सब्जक्ट होना चाहिए तब भी आप इसमें जा सकते हैं सर दीपाली पूछ रहे हैं यदि हम होटल मेनेजमेंट कोर्स करना चाहते हैं तो कहां से करना चाहिए किस यूनिवसिटी से मैतर होगा थेखे आपके पास में मंध्यप्रदेश की याँ बात करें तो यहाँ पर स्टीट गवर्मेंट के अपने राजय सरकार का अपना होटल मेनेजमेंट के इस्टूशन हैं उसके साथ हमारे पास में ट्रैवल टूर्डियों मेनेजमेंट का एक इक पराइक अच्छा लेकिन जहां तक बात आपकी खास hotel management की आपने पूछी, तो hotel management एक section है, एक हिस्सा है travel and tourism industry का मात्र, तो अगर आपको hotel management से related कोई course करना है, तो आप state के अपने hotel management institute से इस तरह का course कर सकते हैं, प्राची पूछ रही हैं सर, कि यदी मेरा graduation complete हो चुका है और मैं अब hotel management में जाना चाहती हूँ, तो मुझे क्या करना चाहिए, hotel management को लेकर थोड़ी से ज़्यादा रूची है यहाँ, हाँ बिल्कुल लोग hotel management एक समय पे तो आसिफ जी बहुत अच्छा course भी था और बहुत अच्छा sector भी था, लेकिन अब यह travel and tourism साथ combine हो करके और इसमे स्कोप आगया hotel management के industry में, लेकिन hotel management भी बहुत से काम होते हैं जैसे उसमें आप देखेंगे कि kitchen का एक section है, hotel management भी अपने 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 अलग-अलग departmentation के बहुत से department उसमें कॉडिनी तो बिल्कुल बिल्कुल kitchen उसमें एक section है उसके बाद जो customer relation है उसमें या front office management जिसको कहते हैं वो बिल्कुल एक अलग है उसके बाद में आपका यह hospitality वाला sector जो लोग hospitality provide करवाते हैं service sector वो अलग से ह एक integrated तरह का course है तो इसमें scope भी बढ़ा है इंट्रेस भी बढ़ा है तो अगर आपको hotel management का course graduation के बाद में करना है या hotel management में आप चाहते हैं कि मैं graduation करना है मैंने B.com कर लिया BA कर लिया B.sc कर लिया है और अब मुझे hotel management के course की तरफ जाना है या hotel management के sector में career बनाना है तो जरूर पली बहुत से hotels हैं अच्छे hotels अच्छे groups जो companies हैं उनके hotels हैं जिनके देशबर में अपने chain होती है वो समय समय पर recruitment अपने इस तरह के करते हैं अगर हम कोशिश करेंगे कि अगले आंक में कुछ इस तरह के जो हम जिन रोजगार के sectors पर बात कर रहे हैं उससे related को jobs भी आपको लेकिन यह जो hotels हैं यह hotels भी समय समय पर recruitment करते हैं तो आप सीधे उनके वाकिन interview में सामिल हो सकते हैं graduation के लिए बिल्कुल अलग अलग तरह के काम hotel management के इंदस्ट्री में हैं तो graduation के बाद भी आप इस तरह का काम कर सकते हैं साक्षी पूछ रही हैं सर नए नए कोर्स आ गये हैं जिसका पता हर किसी को नहीं होता और फिर वो 12th complete होने के बाद कोर्स ढूनते रहते हैं उन्हें क्या करना चाहिए जी यह आपने सही का कि नए नए कोर्स हैं और क्योंकि हमेशा क्या होता है इंडस्ट्री में जो है एक इंडस्ट्री तो growth करती है दूसरे बंहोती है या transform हो जाती है बदल जाती है अब जब्ल चल आप इक जानी में std и l district सामने यह समझ्य होते हैं जवानों के साथ में कि कई बहर vak्राम को मालूम होता है कि हमारी इससे किस तरफ जादा है वह कहा कई-खैर बना तो इसके अपक्छा पर इस को संझें और उसमें करियर से मैं आप की आज की दिनों में समाचार चैनलमे। भी रोजगार की जानकारियां दे जा रही है यह हो गया है यह आला में असिभ जी उसके साथ आपके पास वेबसाइट से आप बिल्कुल अपने मुबाइल पर सर्च कर सकते हैं कि मुझे बहुत सारे लोग सिर्फ अपनी खबर चलाने के लिए इस तरह की जूटी खबर भी उसके अंदर डाल लेते हैं और जब हम उसको सर्च करते हैं तो वो चीज़े सामने होती हैं बहुत सारे बच्चे उस पर बारुसा करके कई बार धोका भी खा जाते हैं यह तो है इसमें भी थोड़ा सा मतलब आप जरूर मोबाइल पर सार्च करें सारी चीज़े देखें लेकिन उसकी विश्वसनियाता पूरी तरह परखले कि आप जिस वेबसाइट को देख रहा है वो कितनी विश्वसनिया इस लिए तो इस तरह का कारिकरम हम कर रहे हैं इस कारिकरम का उद्दे आपके मन में कोई सवाल आता हो आपने डिग्री डिप्लोमा करने के बाद भी आपको लगता है कि मुझे कुछ और नया करना है तो आप बिल्कुल अपनी जानकारियां पूछ सकते हैं साजा कर सकते हैं यही इस कारिकरम का उद्देश भी मेरे खाल से एक सवाल और सर कोमल स सोनी ने वेजा है यह प्रेटन से संबंधित कोर्स के लिए क्या करना पड़ेगा और इस से किस तरह की पढ़ाई करनी होगी मैं सोचता हूं शाहिद यह सारी बाते हम बता चुके हैं बिल्कुल बिल्कुल इसमें सब्जेक्ट भी क्या होगा यह भी हम बता चुके हैं शाल लेकिन उनके query है तो अपने बता देते हैं लेकिन नर्सिंग का कोर्स अगर आपने बार्वी विज्ञान विश्यों के साथ में किया बार्वी के बार्वी के बाद शुरू होता है इसके शास्किय जो नर्सिंग के college भी होते हैं बहुत सारे institutions भी होते हैं और आपको बतार नर्स करने के लिए Nursing Council of India में रेजिस्टर होना पड़ता है तो BSC Nursing का कोर्स अगर आप करते हैं इसके बाद में आप बतार नर्स काम कर सकते हैं आपके पास बहुत से institutions हैं समय समय पर जब उनका admission process उनमें शुरू होता है तब आपको admission के लिए application करना होता है और जो college के admission process है उसके इसाब से merit में अगर आप आते हैं तो आप BSC Nursing के पोर्स में admission ले सकते हैं लेकिन इसके लिए युगता यही है कि आपका बार्वी में बिग्यान विशेओं के अनिवाह रहता है तो सवाल यहां पर खद्म हुए हम आप हमारे दर्शेओं को यह बताई कि अगले सप्ता आप किस विशेओं के ओपर यहां चर्शा करना जाए आसिप जी बिलकुल अगले सप्ता हम जो है बिग्यापन के छेत्र में करियर क्या हो सकते हैं क्योंकि अड्विडाइजिंग इंडस्टी भी अपने आप में एक बहुत बड़ा सेक्टर है और हम कोशिश करेंगे कि अपने इस कारिक्रम में हम लगाकार नए से नए उभरते वे सेक्टर के बारे में अपने युवासातियों को जागरूप करें उनको बताएं कि इस ये जो सेक्टर है ये इसमें रोजगार के लिए नई संभावना है और आप जाकर के उसमें बेहतरीन करियर स्थापित कर सकते हैं तलाश रक्ते हैं तो हम विग्यापन के छेटर में रोजगार के संभावना आपर अगले अंक में बात करेंगे तो जैसे कि सर ने बताया है कि अगले सब्ता हम बात करेंगे एड़िटाइजमेंट में किस तरह की केरियर मनाये जा सकता है तो हम निवेदन करेंगे आप से भी कि आप अपने सवाल बेजिए आप अपनी कोरीज बेजिए ताए कि सर उसके जवाब दे सके सर आज के इस कारगरम में शामिल होने के लिए इस W24 News के पूरी टीम की और से आपका धन्यवाद शुक्रिया